लहरों से डरकर नैया पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की मेरे दोस्तों कभी हार नहीं होती। मैं यशवर्धन तेनगौरी एक बार फिर से आपके सामने एक ज़ोरदार कंसेप्ट के साथ, जिसकी भैया आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी, सर आप थर्ड बुक mechanics में dynamics पोर्शन कब स्टार्ट करेंगे? तो लो भैया आपके लिए बड़ी बड़ी खुशखबरी, हमने भैया आज से dynamics स्टार्ट कर दिया है। statics तो हमारा चल ही रहा है जिसमें catenary को हम फिनिश कर चुके हैं। कुछ ही देर में हम dynamics को स्टार्ट कर रहे हैं आज, है ना। फटाफट से सभी लोग जुड़ जाइए और statics में हम सेंटर ऑफ ग्रेविटी बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे, परसों से स्टार्ट हो जाएगा। अभी दो तीन दिन थोड़ा सा आप dynamics को देख लीजिए, है ना। तो भैया फटाफट से सभी लोग जुड़ जाइए। वेरी वेरी गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए। आज से भैया हम स्टार्ट करने जा रहे हैं dynamics की first unit kinematics and kinetics. बड़ा ही जोरदार, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है भैया। aapki feeling wali class है, फुल फीलिंग आएगी, बहुत मज़ा आएगा। अगर फीलिंग आए तो भैया नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए फटाफट से एक रफ नोट और एक पेन लेके बैठ जाइए। चलिए भैया आज की फीलिंग को शुरू करते हैं। देखिएगा या हम इस यूनिट में kinematics and kinetics में पढ़ने क्या वाले हैं वो मैं आपको बता दूं एक मोटे अंदाज में। देखो इस चैप्टर की गहराई में ज़्यादा उतरोगे, इतना टाइम हमारे पास नहीं है, हमारे एग्जाम निकट आ रहे हैं। तो मैं कोशिश यही करूंगा कि कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा हम पे मसाला इकट्ठा हो जाए, जिससे आपके एग्जाम अच्छे से हो जाएँ। तो इसमें मैं ज़्यादा जोर नहीं डालूंगा इसके नाम में, बस आपको कुछ मोटी भाषा में थोड़ा बहुत सिखा दूंगा जिससे आपके माइंड में एक चित्र कैप्चर हो जाएगा इस यूनिट के नाम से। तो भैया kinematics and kinetics में हम किसी भी पार्टिकल की, किसी भी पार्टिकल की गति और उसके त्वरण के बारे में जानेंगे। बस हर एक क्वेश्चन में आप velocity और acceleration निकालोगे। velocity कहते हैं वेग से, वेग बराबर फार्मूला क्या होता है आपका, विस्थापन बट्टे समय अंतराल। तो भैया इस पूरे चैप्टर में केवल पार्टिकल की velocity और acceleration पे ही जोर दिया गया है। तो आपको बता दूं मैं कि velocity और acceleration तरह तरह की डिज़ाइनों में निकलता है। तो आज हमारा LECTURE नंबर वन है, तो मैं आज को स्टार्टिंग से लेकर के चलूंगा velocity और acceleration. फिर हम सीखेंगे radial and transverse acceleration, motion in a plane. इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स आते जाएंगे, आपको फीलिंग में कराता जाऊंगा। तो भैया मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा आपको आउटपुट दे पाऊँ, समझ गए। तो kinematics and kinetics में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम प्रत्येक हम हमेशा क्या करेंगे, पार्टिकल की velocity और acceleration पे ही जोर देंगे और कुछ नहीं हमारे मतलब है। इसकी ज़्यादा हमें पीएचडी नहीं करनी है, हमें अपना काम चलाना है, समझ गए। हम केवल velocity और acceleration पे जोर देंगे, सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे, मज़ा आएगा। तो ठीक है, फटाफट से आपको कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले लिखवा दूँ, हमारी पुरानी आदत है किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले। तो फटाफट से सारे फार्मूला आप लोग मेरे साथ साथ लिख लो, उनका यूज़ कहाँ कैसे क्या होता है सब आपके सामने कहानी चलने वाली है। देखिए फार्मूला नंबर वन भैया आपका velocity का, velocity को हिंदी में वेग कहते हैं। आपने क्लास ट्वेल्थ में, क्लास हाई स्कूल से ही पढ़ते आ रहे हो। वेग बराबर विस्थापन बट्टे समय अंतराल, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, समझ गए? Change in displacement upon time, English में बोल दिया, हिंदी में ही बोल दिया, दोनों तो आपके स्टूडेंट देख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको बोलते हैं भैया वेग। वेग बराबर फार्मूला आपका होता है विस्थापन बट्टे समय अंतराल, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। इसको भैया हम चेंज इन डिस्प्लेसमेंट लेके चलेंगे ना, अल्पांश लेके चलेंगे। यहाँ पर चेंज इन डिस्प्लेसमेंट है, इसको हिंदी में लिख देते हैं विस्थापन बट्टे समय अंतराल, विस्थापन अपॉन समय अंतराल। अब भैया अब भैया आप लोग डिस्प्लेसमेंट तो समझते होगे, डिस्प्लेसमेंट होता क्या है एक्चुअली में वो देखिए, थोड़ा सा आपको नॉलेज दे दूं मैं यहाँ पे। मान लीजिए कोई पार्टिकल है जो टाइम टी वन पर भैया पॉइंट पी पर रखा हुआ है, फीलिंग करनी पड़ेगी, फीलिंग करना। कोई पार्टिकल है भैया जो टी वन समय पे किसी बिंदु पी पर है, हमने देखा वो टी टू समय में, टी टू समय पश्चात या टी टू समय में, टी टू समय पर वो क्यू बिंदु पर है, टी टू समय पर वो क्यू बिंदु पर है, तो भैया पी और क्यू का डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? अरे भैया किसी भी पार्टिकल की दोनों स्थितियां, प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति को जोड़ने वाली जो ज्वाइनिंग लाइन होती है वो आपकी डिस्प्लेसमेंट होती है। तो भैया ये जो ज्वाइनिंग लाइन मैंने खींची है, स्ट्रेट ज्वाइनिंग लाइन, ये होगा इसका डिस्प्लेसमेंट। ये नहीं होगा, आप लोग समझें ये होगा, ये नहीं भैया, ये तो आपका पाथ है। ये क्या भैया पाथ है। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? अंतिम स्थिति किसी पार्टिकल की और प्रारंभिक स्थिति को ज्वाइनिंग जो लाइन कर रही है, जो लाइन ज्वाइन कर रही है, ज्वाइनिंग लाइन भैया वो हमारी डिस्प्लेसमेंट कहलाती है। तो मान लीजिए डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, डीएस हो गया। ये मत समझ लेना भैया ये आपका पाथ है, समझ गए, फीलिंग आ गई। जो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आप खींचोगे एंडिंग पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट में जो बीच की जो लाइन होगी, ज्वाइनिंग लाइन उन दोनों पॉइंट्स को जोड़ने वाली, वो आपका डिस्प्लेसमेंट होती है। समझ गए, छोटी छोटी नॉलेज देता रहूँगा मैं आपको, समझ गए। तो पहला फार्मूला हमारा आपको इंटर से पता है, velocity बराबर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, विस्थापन बट्टे समय अंतराल। नंबर सेकंड होता है आपका भैया acceleration. acceleration ये क्या होता है? अरे भैया त्वरण, यार त्वरण आपने ये भी इंटर में पढ़ा हुआ है। त्वरण, त्वरण बराबर फार्मूला क्या होता है भैया? त्वरण बराबर आपका फार्मूला होता है change in velocity upon time. क्या होता है? Change in velocity upon time. क्या होता है भैया? Change in velocity upon time. लिख दो यहाँ पे change in velocity upon time. यानी कि इसको मैं हिंदी में अगर ट्रांसलेट करके बोलूंगा तो ये भैया क्या होगा? वेग परिवर्तन बट्टे समय अंतराल, वेग परिवर्तन अपॉन समय अंतराल।
ठीक है भैया, यहाँ पर भी ये चेंजिंग ही है, ठीक है, यहाँ पे भी चेंज है भैया, चेंज लगा लेना, समझ गए। दो फॉर्मूले क्लियर हुए। अब देखो एक मोटी भाषा में सिखाऊं ना, ये सब कुछ भूल जाओ, एक मोटी भाषा में सीख लो। चेंज कहीं दिखा, ये मेरा कंसेप्ट है, किसी किताब में नहीं मिलेगा। अगर कहीं पर चेंज आपको दिख रहा है, कहीं पर भी अगर चेंज हो रहा है तो समझ लो उसका डेरिवेटिव होना है। अगर किसी भी चीज के आगे या किसी भी लाइन के आगे अगर चेंज लिखा आ गया, समझ लेना भैया उस मसाले का डिफरेंशियल होना है, काम खत्म। यहां लिखा हुआ मैंने change in displacement upon time, तो डिस्प्लेसमेंट होगा उसका एक बार डेरिवेटिव टी के रिस्पेक्ट में, काम खत्म। तो इसका यानी कि मोटी भाषा में आपका आएगा D S upon D T, यानी कि अगर आपका एस डिस्प्लेसमेंट है तो उसका डेरिवेटिव कर दो एक बार, तो आपका velocity निकल के आ जाएगा। त्वरण क्या है, change in velocity, change in velocity, velocity क्या था, ये हमने इसका डेरिवेटिव किया, ये velocity आया। अब इसी का चेंज दोबारा लग गया, देखो है velocity के आगे दोबारा चेंज लगा, velocity क्या था, डिस्प्लेसमेंट का डेरिवेटिव। अब इसी के आगे चेंज लग गया, feeling आई होगी कि भैया इसका भी डेरिवेटिव कर दो, feeling आई, feeling जरूरी है यार, हमारी क्लास में feeling आएगी, फुल एचडी क्वालिटी में आएगी। तो मोटी भाषा में आपको सिखा रहा हूँ ये कि आप फॉर्मूला याद कैसे रखोगे। चेंज किसी चीज़ के आगे लग गया, समझ लो भैया उसका डेरिवेटिव होना है। यहाँ पर जैसे कि लिखा हुआ है change in displacement upon time, नीचे आ गया डी टी आ गया, समझ लेना, दोबारा समझा रहा हूँ। डिस्प्लेसमेंट चेंज लग गया यानी कि इसका डेरिवेटिव होना है, किसके रिस्पेक्ट में, टी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव होना भैया, ये लो हो गया। अगर आपका डिस्प्लेसमेंट अगर आपका एस है, यहाँ पर चेंज लगा हुआ तो एक बार डेरिवेटिव मैंने कर दिया टी के रिस्पेक्ट में, भैया ये आ चुका आपका velocity, समझ गए। अब भैया acceleration क्या होता है, acceleration भैया कुछ नहीं है, velocity का ही एक और बार दोबारा डेरिवेटिव कर दो, डबल डेरिवेटिव कर दो। ये लो यहाँ पर लिखा हुआ साफ साफ देखो, चेंज इन velocity, चेंज लग रहा है किसके आगे लग रहा है, velocity के आगे। velocity क्या थी, डिस्प्लेसमेंट के आगे चेंज लग रहा था, इसका डेरिवेटिव ये आया। अब इसको निकालने के लिए हमें इसका डेरिवेटिव करना पड़ेगा, तो आपका जो acceleration है वो क्या है, change in velocity upon time. जो आपको feeling आ रही है, समझ गए। जो आपका डिस्प्लेसमेंट होगा उसी का डबल डेरिवेटिव डायरेक्ट निकालोगे, देखना क्वेश्चन करोगे चुटकियों में आंसर आएगा। एक मोटी भाषा में यहाँ से याद रखो कि भाई ये जो आपको गिवन होगा डिस्प्लेसमेंट, अगर आपको डिस्प्लेसमेंट एस गिवन है, एस का अगर आपने पहली बार डेरिवेटिव निकाल लिया, समझ लो वो velocity निकल के आ गई। क्या निकल के आई, वो velocity निकल के आई। अगर आपने उसी एस का दो बार डेरिवेटिव कर दिया टी के रिस्पेक्ट में, तो भैया आपका acceleration आ गया, बोलो स्वाहा। बस इतना ही आपको सीखना है, सारे सवाल ऐसे ही हो जाएंगे। ठीक है भैया। लेकिन जो मैंने जो फॉर्मूला लिखे हैं ये आपके rectilinear motion के अंतर्गत आते हैं। rectilinear motion क्या होता है, motion in a straight line. Straight line में जो मोशन है उसे हम बोलते हैं rectilinear motion. यहाँ पर मैं लिखना भूल के थोड़ा सा यहाँ पर लिख लेंगे आप लोग ऊपर। भैया यहाँ पर मैंने जो फॉर्मूलाज लिखे हैं आपके ये दोनों, ये आपके rectilinear motion के हैं। ये क्या होता है भैया, motion in a straight line, motion in a straight line. Theory पे मन जाओ, जो समझाया उस पर जाओ, सब चीज़ सेट है यहाँ पे, समझ गए। यानी कि ये फॉर्मूले केवल तभी काम करेंगे जब कोई पार्टिकल हमारा स्ट्रेट लाइन में सीधे गिवन होगा, सीधा ही स्ट्रेट लाइन में गिवन होगा, स्ट्रेट लाइन में मोशन करता हुआ देगा। ओनली वन डी की बात कर रहा हूँ। अब जब आप कंफ्यूज मत हो जाना, अब जब आगे आप पढ़ोगे तो आपका आएगा motion in a plane. Plane आ गया तो भैया बात चलेगी टू डी की। यहाँ पे टू डी थ्री डी की कोई बात नहीं है, यहाँ पे केवल एक ही लाइन है, वो एक ही लाइन में मोशन करेगा और इधर उधर कहीं नहीं भगेगा। I repeat, दोबारा समझो जी, दो फॉर्मूले जो लिखे हैं भैया ये rectilinear motion के हैं। ये क्या होता है, मोशन इन स्ट्रेट लाइन। कण भैया ना एक्स अक्ष पे, यानी कि कण किसी एक अक्ष को पकड़ के ही भागेगा। एक्स अक्ष पे आ सकता है, वाई अक्ष पे, जेड अक्ष पे, इधर उधर डबल डबल नहीं भागेगा, एक ही लाइन में सीधा सीधा चलेगा। इसमें कोई अच्छे बच्चे कुछ नहीं है, केवल दो ही फॉर्मूले इसके हैं, समझ गए। अगर किसी क्वेश्चन में आपको दे दे कि कोई पार्टिकल है स्ट्रेट लाइन में मोशन कर रहा है, तब ये फॉर्मूला लगाएंगे आपके velocity और acceleration के लिए। जब आप आगे बढ़ोगे तो अभी मैं आपको बताऊंगा motion in a plane. जब प्लेन आ जाता है तो भैया बात टू डी की होती है। जैसे मेरा ये बोर्ड टू डी है, ये मोटा ही छोड़ देना, केवल ऊपर ऊपर का देखो ये टू डी है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, तो फीलिंग आ चुकी होगी कि जो कण होगा वो कण होगा उसका जो डिस्प्लेसमेंट होगा भैया वो आपका दोनों में आएगा, एक्स एक्सिस में भी आएगा और वाई एक्सिस में भी आएगा। यानी कि जो velocity निकलेगी वो एक्स एक्सिस के अलोंग भी निकालनी पड़ेगी और वाई एक्सिस के अलोंग भी निकालनी पड़ेगी। अभी इसको समझो, अभी मैं आगे वही करा रहा हूँ, थोड़ा सा मैंने आपको हिंट दे दिया है, कोई कंफ्यूज मत होना, कोई डाउट हो तुरंत मुझे बताओ। अगर आपने अभी तुम्हारा WhatsApp group ज्वाइन किया है फटाफट से ज्वाइन कर लो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो भैया इतनी कहानी क्लियर हुई कि आपका velocity क्या होता है और आपका acceleration क्या होता है, समझ गए। तो यानी कि इसका जो फार्मूला आया वो, यानी कि velocity का फार्मूला क्या आया आपका, D S upon D T आया। और आपका acceleration का फार्मूला क्या आया, चेंज इन velocity. velocity को मैं डिनोट करता हूँ वी से, किससे डिनोट करता हूँ वो वी से। तो फीलिंग करना, पहला फार्मूला आपका आ गया वी बराबर D S upon D T. पहला फार्मूला किसके लिए भैया, ओनली rectilinear motion के लिए, जब पार्टिकल आपके स्ट्रेट लाइन में मोशन करता है। सेकंड नंबर पे हम आए acceleration, स्मॉल एफ बराबर भैया कितना हो जाएगा, D V upon D T हो जाएगा। सही है, मैंने क्या कहा था, जो velocity आई है उसका एक और बार डेरिवेटिव कर दो तो आपको acceleration मिल जाएगा। या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, D two S over D T square लिख सकते हैं। मैंने क्या कहा था, जो आपका डिस्प्लेसमेंट होता है उसका फर्स्ट डेरिवेटिव आपका क्या होता है velocity, सेकंड डेरिवेटिव आपका क्या होता है acceleration होता है। फॉर्मूले को एक तरीके से और लिख सकते हो कैसे, D V upon D S का गुणा कर दो, D S upon D T, ठीक है, ये कट जाएगा, लौट के बाद वही मिलेगी। अब देखो D V over D S separate हो गया अलग, ठीक है। अब देखो D S upon D T को क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम वी लिख सकते हैं। तो यानी कि इस फॉर्मूले को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, S into D V over D S.
समझ गए, feeling आ गई, समझ गए भैया, feeling आ गई, यानी कि हमारा rectilinear motion का काम फिनिश होता है। फटाफट से सारे फंडे को नोट कर लो। अब हम पढ़ने वाले हैं motion in a plane. Motion in a plane में किस तरह से velocity निकलेगी, किस तरह से acceleration निकलेगा, उन सब के बारे में टॉपिक में चर्चा करने वाले हैं। फटाफट से इसको नोट कर लो, कोई डाउट है जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दो। तो फटाफट से इसको मैं रफ करता हूँ, मेरे साथ साथ नोट करते रहिए। आइए बढ़ते हैं motion in a plane की ओर। देखिए अब हम फॉर्मूला देखने वाले हैं motion in a plane, यानी कि जब वो पार्टिकल जो क्या है वो एक प्लेन में आ गया है। अब पहले केवल सिंगल लाइन में चल रहा था, अब वो पार्टिकल प्लेन में आ गया, यानी कि टू डी में आ चुका है। समझना गौर से, ठीक है। motion in a plane के फॉर्मूला को देखते हैं। फॉर्मूले संगे संग याद करा दूंगा, फुल गारंटी है। बस वीडियो को श्रद्धापूर्वक बड़ी शिद्दत से सुनना, ठीक है, बिल्कुल भी स्किप मत करना। अब देखो भैया, जब पार्टिकल हमारा एक प्लेन में आ चुका है, यानी कि पहले जो क्या है डिस्प्लेसमेंट हमारा, जैसे कि मान लो यहाँ रेक्टिलिनियर हम पीछे पड़ के आए हैं, इस तरह से था, ठीक है, ये बीच का डिस्प्लेसमेंट हो गया एस, समझना गौर से। अब बात चल रही, पहले लाइन कहाँ थी, केवल एक ही लाइन में काम हो रहा था। अब भैया प्लेन आ चुका है, एक तल आ चुका है, क्या आ चुका है, एक प्लेन आ चुका है। तो मान लो पार्टिकल यहाँ पे था, पी पे, अब पी पे था, काय में टू डी की बात चल रही है, तो भैया टू डी में एक्स एक्सिस भी होगा और वाई एक्सिस भी होगा। feeling करना भैया, टू डी में आ चुका है भैया हमारा पार्टिकल। अब एक्स एक्सिस पे भी काम होगा, वाई एक्सिस पे भी काम होगा। तो ये आपका एक्स एक्सिस है, यानी कि यहाँ पे हमें एक्स एक्सिस का डिस्प्लेसमेंट मिलेगा और यहाँ पे हमें वाई एक्सिस का डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। feeling कर पा रहे हो? तो यानी कि हमारा जो velocity होगा वो एक्स एक्सिस के अलोंग भी मालूम करना पड़ेगा हमें और वाई एक्सिस के अलोंग भी मालूम करना पड़ेगा, और जो उसका रिजल्टेंट आएगा वो हमारा टोटल velocity में काउंट होगा। समझ गए? समझ गए भैया? यानी कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन दे दे, उसमें कह दे कि हमारा जो पार्टिकल है भैया वो प्लेन में मोशन कर रहा है, उसकी velocity पूछी है, तो हमेशा प्लेन में करेगा तो एक्स एक्सिस की अलग निकालेंगे, वाई के लिए अलग निकालेंगे, उनका जो रिजल्टेंट आएगा वो होगी उस टोटल पार्टिकल की velocity. समझ गए? सारी चीज़ें मैं स्टार्टिंग से क्लियर करते चला हूँ, चीज़ें समझ में आ रही हैं, क्लियर करते चल रहा हूँ, बड़ा जोरदार कराऊंगा, फुल feeling आएगी। समझ गए? अब देखो फॉर्मूला बहुत सिंपल, कतई सिंपल। देखिए फॉर्मूला नंबर वन क्या है पहला फॉर्मूला भैया? पहला फॉर्मूला है आपका velocity parallel to X axis. मैंने क्या कहा था, जो पार्टिकल होगा उसकी हम एक्स एक्सिस के अलोंग भी निकालेंगे, वाई एक्सिस के अलोंग भी निकालेंगे। तो पहले मैं निकाल रहा हूँ एक्स एक्सिस के अलोंग। तो मानना feeling करना, ये पार्टिकल है आपका, ये किसी टाइम टी वन पर आपका बिंदु पी पे था, किसी टाइम टी टू पर भैया ये आपका बिंदु क्यू पे आ गया, किसी टाइम टी टू पे बिंदु क्यू पे आ गया। तो देखो इसमें दो तरह के डिस्प्लेसमेंट हुए हैं। इसको थोड़ा ऐसे बनाता हूँ ना, ऐसे बनाता हूँ मैं इसको, अब आपको अच्छी feeling आ पाएगी। समझ में आ रहा है? थोड़ा चलो जूम करके दिखाऊंगा आपको, ऐसे मज़ा नहीं आ रहा है। देखो अब बड़ा feeling करवाऊंगा, बड़ा बहुत जोरदार वाली।
देखो भैया, देखो भैया फॉर्मूला आप खुद बना दोगे, मैं कुछ नहीं करूंगा। देखो feeling आएगी मजे जोरदार वाली। देखो क्या करेंगे, कोई पार्टिकल भैया आपके किसी टाइम टी वन पर बिंदु पी पे था, किसी टाइम टी वन पर बिंदु पी पे था, बात चल रही है टू डी की, पार्टिकल हमारा प्लेन में है तो एक्स अक्ष भी होगा, उसमें वाई अक्ष भी होगा। किसी समय टी टू पे भैया वो आपका कहाँ पहुंच गया, बिंदु की पे पहुंच गया। किसी समय भैया, किसी समय टी टू पे वो कहाँ पे पहुंच गया, बिंदु की पे पहुंच गया। अब मैं आपसे पूछूं इसमें डिस्प्लेसमेंट कितना आया, कितना बताओगे मुझे आप? अरे भैया आप लोग मुझसे ये कहोगे कि भैया इसमें एक्स एक्सिस में भी डिस्प्लेसमेंट आया और वाई एक्सिस में भी डिस्प्लेसमेंट आया, इसको मैं एक्स कह रहा हूँ, इसको मैं वाई कह रहा हूँ, यहाँ पे इसको डी एक्स कह लो या इसको डी वाई कह लो। feeling करना, इसमें एक्स एक्सिस में भी डिस्प्लेसमेंट आया, ये ऐसा था ऐसा हो गया, ये डिस्प्लेसमेंट आया, वाई एक्सिस में भी डिस्प्लेसमेंट आया, यहाँ पे था, सॉरी यहाँ से काउंट करेंगे, यहाँ पे था, यहाँ पहुँच गया, ये डिस्प्लेसमेंट कुछ ना कुछ तो आया, तो टोटल क्या होगा, रिजल्टेंट होगा। इसलिए जब मैं आपसे इसकी velocity पूछूंगा, मैं कहूँगा भैया इस, इस पार्टिकल की मुझे velocity बताइए, तो सबसे पहले आप एक्स एक्सिस के अलॉन्ग निकालोगे velocity, आप वाई एक्सिस के पैरेलल velocity निकालोगे, उसको रिजल्ट करोगे, उसको टोटल करोगे भैया, वो होगी आपकी velocity. तो मैं आपको फॉर्मूला दे रहा हूँ, जब आप अलग एक्स अक्ष के लिए निकालोगे तब फॉर्मूला क्या होगा velocity का, feeling करना। तो देखो माना जो हमारा कण है उसका एक्स एक्सिस पर डिस्प्लेसमेंट कितना है, डी एक्स है, कितना है डी एक्स। डी एक्स मैं कह के चल रहा हूँ, आप एक्स मानो उसको, ठीक है, समझ गए, याद करा रहा हूँ फॉर्मूले को, किसी बुक में ऐसा नहीं मिलेगा, ठीक है, ओनली फॉर आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं ऐसा समझा रहा हूँ आपको, ऐसा है नहीं है बुक में, ठीक है, किसी बुक में ऐसा नहीं है, ओनली फॉर अंडरस्टैंडिंग, लेकिन याद करा दूंगा, फुल गारंटी है, समझ गए। तो देखो माना मैंने आपको एक्स एक्सिस पर डिस्प्लेसमेंट एक्स ही मान लिया, स्मॉल वाला, ठीक है, तो यहाँ पर लगाओ formula, limit D T tends to zero है, change in displacement upon time. इस फॉर्मूले को आप दो तरह से याद कर सकते हो। कैसे? अगर डिस्प्लेसमेंट आपने एक्स एक्सिस के अलोंग डी एक्स माना है, कितना माना है डी एक्स, तो माना मैंने डिस्प्लेसमेंट एक्स एक्सिस के अलोंग ओनली एक्स अक्ष पर देखो, केवल अभी एक पॉइंट यहाँ था, यहाँ पे पहुंच गया, इतना डिस्प्लेसमेंट आया, ये माना मैंने आपका डी एस है, क्या है डी एस, तो change in displacement upon time तो भैया हो जाएगा आपका D S upon D T, sorry D X upon D T हो जाएगा। समझ गए, feeling आई। अब याद करने का दूसरा तरीका देखो, दूसरा तरीका बहुत ईजी है। देखो जहां मैं चेंज लगी हुई है, क्या लगी है चेंज, feeling आई होगी, इसका डेरिवेटिव कर दो टी के रिस्पेक्ट में। हम बात किसकी चल रही है, एक्स अक्ष की, तो भैया मैंने यहाँ पे मान लिया, मैंने डिस्प्लेसमेंट आपका कितना है एक्स है, मान लो आपका डिस्प्लेसमेंट कितना आया एक्स आया, तो मैंने उस डिस्प्लेसमेंट का जब हमें velocity निकालनी होती है क्या करते हैं, एक बार डेरिवेटिव टी के रिस्पेक्ट में, तो भैया लो मैंने D X over D T कर दिया, ये आपका फॉर्मूला रेडी हो गया, यही आपका फॉर्मूला है। और हाँ एक और चीज़ देखो, इसको एक नई डिज़ाइन से और लिख सकते हैं, D over D X over D T को हम ऐसे लिख सकते हैं भैया एक्स डॉट।
ऐसे जो मैंने पीछे लिखा हुआ था ना D S over D T, उसको नई फैशन से एस डॉट इस तरह से और लिख सकते हैं। समझ रहे हो, चीज़ें क्लियर हो रही हैं, समझ गए। अब बात करते हैं हम वाई एक्सिस पर जो डिस्प्लेसमेंट आया होगा तो उसके अकॉर्डिंग उसकी velocity निकालेंगे वाई एक्सिस के parallel. Now second, velocity parallel to Y axis. आप feeling करना, आपको याद करा दूंगा हाल के हाल। मान लीजिए वाई एक्सिस पे आपका डिस्प्लेसमेंट आपका कितना आया, स्मॉल वाई आया। डिस्प्लेसमेंट कितना आया, स्मॉल वाई आया। velocity चाहिए, क्या होता है formula, change in displacement upon time. यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कितना वाई, इसके आगे लगेगा चेंज, तो लगा दो formula D T tends to zero, T है भैया, ठीक है, change in displacement upon time. Y axis पर डिस्प्लेसमेंट मैंने माना स्मॉल वाई आया, ठीक है, तो चेंज शब्द आगे लग गया, feeling आ चुकी है, डेरिवेटिव कर दो एक बार टी के रेस्पेक्ट में, काम खत्म। यानी कि सही सोच रहे हो भैया, बिल्कुल सही सोच रहे हो, D Y O D T Y dot कह लेंगे इसको। इस डिफरेंशियल वाली फॉर्मेट को हम डॉट के रूप में और लिख सकते हैं भैया, नई डिजाइन आई है, आप लोग इसको समझ लेना। मजा आ रहा है समझ में, चीज़ें क्लियर हो रही हैं, फॉर्मूला साथ के साथ याद होते चलेंगे, फुल गारंटी है। समझ गए, यानी कि हमने एक्स एक्सिस पर डिस्प्लेसमेंट निकाल लिया, हमने वाई एक्सिस पर डिस्प्लेसमेंट निकाल लिया, ठीक। मैंने कहा गई, लेकिन अभी पूरा ना आओ, हमें क्या करना, इस पार्टिकल के लिए एक्स पलक निकालेंगे, वाई पलक निकालेंगे, उसका रिजल्टेंट जो आएगा वो होगा टोटल velocity. Now resultant की बात चलते हैं, ठीक है। नाउ रिजल्टेंट, रिजल्टेंट velocity कितनी निकलेगी, feeling करो यार, feeling करो। इंटर में एक फॉर्मूला काम करता था रिजल्टेंट के लिए, v बराबर कुछ नहीं करेंगे, नहीं याद है तो अब याद हो जाएगा। देखो x डॉट का स्क्वायर प्लस y डॉट का स्क्वायर, लो भैया रिजल्टेंट निकालने के लिए फॉर्मूला याद कर लो फटाफट से। क्या करेंगे, v बराबर रूट के अंदर x डॉट का स्क्वायर यानी कि x एक्सिस के along velocity plus y axis के अलोंग velocity, इनका स्क्वायर करेंगे, जोड़ देंगे, जो आंसर आएगा भैया वो होगा इस पार्टिकल के लिए रिक्वायर्ड velocity. कभी भी क्वेश्चन में निकलवाए, अगर क्वेश्चन में प्लेन में गति कर रहा है, कहाँ पे मोशन कर रहा है हमारा पार्टिकल, प्लेन में, हमेशा एक्स के लिए निकालेंगे, वाई के लिए निकालेंगे, उनका रिजल्टेंट निकालेंगे, तब जोड़ के निकाल देंगे। अगर साफ साफ कह रहा है कि लीनियर मोशन में है तो एक ही वही फॉर्मूला आपके पास होता है, केवल डेरिवेटिव कर दो बस। लेकिन इस बात का ध्यान रखना भैया, आपका माइंड खुला होना चाहिए, क्वेश्चन प्लेन में कह रहा है या किस में कह रहा है, समझ गए। अब इसमें एक चीज और निकलवाता है भैया, डायरेक्शन और निकलवाता है, किस टेन डीटा बराबर टेन थीटा बराबर क्या फॉर्मूला होता है भैया, वाई एक्सिस में velocity अपॉन एक्स एक्सिस में velocity, खत्म। ये आपका फॉर्मूला, ये आपको याद करना पड़ेगा, ये भी आपको याद करना पड़ेगा, समझ गए। feeling आ चुकी है, velocity पे काम डन हो चुका है। अब हम बात करते हैं acceleration के बारे में। ऐसे ही acceleration में होगा, एक्स एक्सिस पे acceleration, वाई एक्सिस पे acceleration, उसको रिजल्टेंट निकालेंगे, वो होगा आपका टोटल acceleration. मैंने शुरू में ही कह दिया था, इस पूरे टॉपिक में, इस पूरी यूनिट में आपको केवल और केवल उस पार्टिकल का velocity, acceleration, velocity, acceleration. लेकिन चीज़ें चेंज कर देगा इस तरह से, motion in a plane, motion in a linear line, समझ गए। इस तरह से केवल चेंज कर देगा और केवल दो ही चीज़ हमेशा पूछेगा। जब कोई पार्टिकल आपका प्लेन में मोशन करता है उसके लिए velocity के लिए हम काम कर चुके हैं। अब आइए बढ़ते हैं फटाफट से acceleration की ओर और जल्दी से क्वेश्चन को खत्म करते हैं, फटाफट से वीडियो को फिनिश करते हैं। देखिएगा अब मैं बात करने जा रहा हूँ जो आपकी acceleration निकलेगा टू डी में, यानी कि motion in a plane, जब पार्टिकल प्लेन में मोशन कर रहा है तब आपका acceleration क्या होता है। बहुत सिंपल है यार, मैंने सिखाया है कैसे निकालेंगे। velocity मैंने कैसे निकाल दी, जब प्लेन आपका काय में था, जब आपका जो पार्टिकल है वो प्लेन में था तो velocity हम दो तरह से निकालते थे, एक बार एक्स के अलोंग में, एक बार वाई के अलोंग में, तब उसका रिजल्टेंट आता था, वही आपका राइट आंसर होता था। ऐसे ही acceleration कैसे निकलेगा, पहले हम निकालेंगे पैरेलल टू एक्स एक्सिस, फिर निकालेंगे हम पैरेलल टू वाई एक्सिस। लेकिन acceleration होता क्या है भैया, velocity में change upon time, change in velocity upon time. आपको पता है कि एक्स एक्सिस के लिए जब हम बात करूंगा आपके दिमाग में खुजली होगी कि भैया एक्स एक्सिस की velocity में चेंज होगा, तो वही मैंने किया। देखो change in velocity of X axis upon time. आपको पता है कि जो एक्स एक्सिस पर हम velocity निकाल चुके हैं वो कितनी निकाल चुके हैं, X dot D X upon D T बराबर एक्स निकल के आया था। इसका ही डबल डेरिवेटिव कर देंगे भैया तो कितना निकल के आएगा, एक्स डबल डॉट। लो भैया आपका आ गया acceleration parallel to X axis के बारे में। कितना ईजी कंसेप्ट है, समझ गए। अब बात करता हूं मैं acceleration parallel to Y axis. आपके दिमाग में फिर से खुजली हुई होगी कि भैया वाई एक्सिस पे जो velocity होगी उसमें जो चेंज आ रहा होगा वो क्या होगा, वाई एक्सिस पे acceleration होगा। तो मैंने कुछ नहीं किया, आपको निकाल चुके हैं हम अभी थोड़ी देर पहले। वाई एक्स पे velocity कितनी आई थी हमारी, वाई डॉट आई थी। इसका मैंने डबल डेरिवेटिव कर दिया भैया, ये आ गया आपका आंसर वाई डबल डॉट। फॉर्मूले संग के संग याद होंगे, फुल गारंटी है, समझ गए। यहाँ देखो, यहाँ पर रिजल्टेंट जैसा उसका निकाला था भाई इसका निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, ये एफ बराबर रूट में एक्स डबल डॉट का square plus Y double dot square, भैया आ गया आपका रिजल्टेंट। हमेशा याद रखना, अगर क्वेश्चन में आपका जो पार्टिकल है वो प्लेन में गति कर रहा है, प्लेन में मोशन कर रहा है, तो हमेशा जो आपको velocity पूछी जाएगी वो रिजल्टेंट ही निकालेंगे। हमेशा जो आपका acceleration पूछा जाएगा वही रिजल्टेंट निकालेंगे, ये आपका मेन आंसर होगा। ये तो इसके सहायक मसाले हैं, इनके बिना निकलेगा नहीं ये, समझ गए। ऐसे ही इसमें भी हम डायरेक्शन निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, वाई वाला पहले लेंगे, नीचे upon X double dot, Y double dot upon X double dot. वहाँ पे मैंने थीटा लिया तो यहाँ पे अल्फा ले लो, कुछ भी ले लो, समझ गए। acceleration क्या होता है, acceleration भैया डबल डेरिवेटिव होता है किसका, डिस्प्लेसमेंट का, और सिंगल डेरिवेटिव होता है किसका, velocity का। तो मैंने वही किया, सब चीज़ समझ चुके, बच्चों वाला खेल है। Parallel to X axis, X axis पे जो velocity थी उसमें मैंने ले गया, उसका मैंने एक और डेरिवेटिव कर दिया, ये आ गया। वाई एच पे जो थी उसमें मैंने कर दिया, ये आ गया। तो बस भैया आपका जो motion in a plane और आपके जो फार्मूले जो क्या है, लीनियर वाले, रेक्टिलिनियर वाले और मोशन वाले, motion in a plane संपन्न होते हैं। अब हम बढ़ते हैं फटाफट से क्वेश्चन की ओर और फटाफट से यज्ञ को फिनिश करते हैं। तो भैया जो लोग स्टूडेंट लेट आ रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि भैया कृपया करके स्टार्टिंग से देखें, अगर आपको फॉर्मूले नहीं आएंगे तो आप नहीं कर पाओगे। मैंने बखूबी प्रयास किया है कि आपके अंदर फॉर्मूला अच्छे से डिजॉल्व हो जाएं। तो भैया लेकिन मेरा आपसे हम्बल रिक्वेस्ट एक और है कि भैया प्रत्येक स्टूडेंट लेकिन भैया <clears throat> मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, वन शेयर ओनली पर स्टूडेंट, इस वीडियो को जो भी आपका परम मित्र हो उसको ज़रूर शेयर करना। तो बस फटाफट उसको मैं रफ करता हूँ, मेरे साथ साथ नोट करते रहिए। आइए बढ़ते हैं आपके अक्सर के क्वेश्चंस की ओर, जल्दी से आज के feeling wali class को फिनिश करते हैं फीलिंग करते करते। देख तो देखिए भैया आज के यज्ञ की आहुति का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर तुरंत पलक झपकते ही कर दोगे, फुल गारंटी। देखिएगा क्वेश्चन क्या है, देखिएगा क्वेश्चन भैया, if the distance S of a particle from the origin, कोई ओरिजिन बना लो छोटा सा यहाँ पर समझने के लिए, आपका ओरिजिन है, ये कोई पार्टिकल है आपका, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, एस है, ठीक है। Origin moving in a straight line, देखो उसने एक चीज बड़ा प्यार से कह दी है कि moving in a straight line, यानी कि प्लेन का कोई रट्टा ही नहीं है। जिससे पहले मैंने फॉर्मूला कहा था ना स्ट्रेट लाइन वाले केवल वही लगेंगे, काम खत्म हो जाएगा, finish. Is given by S जो हमें दिया है, एस बराबर A sine t plus B cos t, find the velocity and the acceleration of the particle. अरे चुटकी बजाते कर दोगे, फुल गारंटी हाल कर दोगे यार। एस का है, एस आपका डिस्प्लेसमेंट है। दोबारा पढ़ो आप जी, मत समझ लेना कि ये क्या है, एस आपका डिस्टेंस नहीं है, आपका डिस्प्लेसमेंट है। क्यों? इसमें देखो क्या क्या साफ साफ कह रहा है, देखो distance S of particle from the origin, origin से यहाँ तक किसी समय पर ओरिजिन पर होगा, अंतिम स्थिति उसकी यहाँ पर है, इनके बीच की ये जॉइनिंग लाइन है भैया वही तो डिस्प्लेसमेंट होती है। तो यानी कि एस जो आपका डिस्टेंस की जगह क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। समझ गए, खत्म। क्वेश्चन पर काम करना शुरू। हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है velocity और acceleration. मैंने कहा बताई, डिस्प्लेसमेंट का सिंगल डेरिवेटिव velocity, डिस्प्लेसमेंट का डबल डेरिवेटिव acceleration, काम खत्म। क्यों? क्योंकि आपका मोशन कायम हो रहा है, स्ट्रेट लाइन में हो रहा है। प्लेन कहता है तब झंझट पड़ता है, इसमें स्ट्रेट लाइन कह रहा है, काम खत्म हो जाएगा। मेरे साथ साथ करिए, खत्म कहानी। देखेगा वी हैव, अगर मजा आ रहा हो तो एक लाइक कर देना, बड़ा जोश से काम हो रहा है, बड़ा बेहतरीन बेहतरीन वाला। अगर भैया मजा आ रहा हो तो एक लाइक कर देना, पूरी दम से करा रहा हूँ आपको, हंड्रेड परसेंट आउटपुट मिलेगा भैया। प्लीज़ यार शेयर ज़रूर कर देना इस वीडियो को, शेयर ज़रूर कर देना भैया, पूरे यूट्यूब पर आपको पता है ऐसा कोई नहीं मिलेगा वीडियो, ठीक है। हमें ये गिवन है, हमें क्या गिवन है, हमें डिस्प्लेसमेंट गिवन है। अब क्या करेंगे हम, क्या करेंगे, फिनिश। नाउ velocity की बात करता हूँ मैं, इसको वन मानते हैं, ठीक। क्या बताई, एक बार डेरिवेटिव टी के रिस्पेक्ट में velocity आ गई, finish. Differential one with respect to T, खत्म कहानी। D S over D T आ गया। करो इसका कितना आएगा, A cos t minus B sine t. लो भैया ये आपका क्या निकल के आ गया, आपका velocity आ गई। इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, वी लिख सकता हूँ। क्या लिख सकता हूँ उसको, मैं वी बोलता हूँ। ए कॉस टी माइनस का बी साइन टी। ये आ चुकी अब <clears throat> ये भैया आ चुकी है आपकी क्या velocity. अब मैं बात करता हूँ acceleration के बारे में।
पलक झपकते ही आंसर दे दोगे, फुल गारंटी है। अब क्या करेंगे भैया, कुछ नहीं करेंगे, डिस्प्लेसमेंट का डबल डेरिवेटिव है, यानी कि सिंगल डेरिवेटिव ऑफ velocity, इसका डबल डेरिवेटिव करना है, सॉरी इसका सिंगल करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे मैं, इसको नाम देता हूँ मैं टू, है ना, differentiation two with respect to T, खत्म। D V over D T बराबर कितना आएगा, देखो इसका हो जाएगा माइनस का ए साइन टी माइनस का बी कॉस टी। अगर इसमें से मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो मुझे मिलेगा ए साइन टी प्लस का बी कॉस टी। हमें गिवन था एस के बराबर, तो यानी कि मुझे मिला D V over D T बराबर एस। तो यहाँ से भैया मुझे कितना मिला, D V over D T बराबर माइनस का एस। भैया ये आ चुका है आपका acceleration. क्वेश्चन संपन्न, साढ़े पाँच नंबर में पूछा जाता है, बोलो स्वाहा। ये कोई क्वेश्चन था, फिनिश। आइए बढ़ते हैं सेकंड आहुति की ओर। चलिए फटाफट इसको रफ करता हूँ, आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आने वाला देखेगा। मजा आ रहा है, चीज़ें क्लियर हो रही हैं भैया, लाइक रुकनी चाहिए, लाइक दबा के करते रहिए। जो लोग लेट आ रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है बार बार स्टार्टिंग से देखें, ठीक है। देखिए भैया पहली दूसरी आहुति आपकी स्क्रीन पर धुआं जाएगा, इसमें देखिए क्या लगा है, ये particle moves in straight line, straight line उसने फिर कह दिया। ए सिंपल वाला काम फिनिश, खुद कर लोगे। एस बराबर one upon two V T, show that the acceleration is constant, लग जाइए काम पर, खत्म। Question number two finish, solution क्या दिया हमें, दिया हुआ given that, given that S बराबर दिया है, क्या दिया है, डिस्प्लेसमेंट दिया, और क्या दिया, कुछ नहीं। One upon two V T, याद रखना भैया यहाँ पे जो वी है, जो वी टी हमें दिया हुआ है, ये वी आपका कांस्टेंट नहीं माना जाएगा, कभी कांस्टेंट नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर वी कांस्टेंट नहीं है और ना टी कांस्टेंट है आपका, ठीक है। हमें निकालना क्या, हमें सिद्ध करना है कि जो acceleration आएगा वो कांस्टेंट आएगा, acceleration निकालना है। हमें दिया है डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट का डबल डेरिवेटिव क्या होता है, acceleration होता है, खत्म, फिनिश। इसको वन नाम देता हूँ ना, differentiation one with respect to T कर दीजिए, D S over D T बराबर वन अपॉइंट टू, इसको बाहर रखते हैं, first derivative of second plus second differential of first, ठीक। ये भैया इसका फर्स्ट डेरिवेटिव आ गया। नाउ इसका दोबारा करना पड़ेगा, ठीक है, इसका दोबारा करते हैं। तो now differential two with respect to T, ठीक है, दोबारा करते हैं। इसका डी एस ओवर डी टी को लिख सकता हूँ मैं कितना, वी, तो इसको मैं लिखूंगा कितना, D V upon D T. चीज़ें क्लियर हो रही हैं, मज़ा आ रहा है। वन अपॉइंट टू फर्स्ट इसका करेंगे तो हो जाएगा D V over D T, ठीक है, प्लस सेकंड इसका करना पड़ेगा फर्स्ट सेकंड से, ठीक है, first differential of second plus second differential of first, यानी कि आपका आएगा D V over D T बराबर one upon two D V over D T. अंदर एक काम करो, वन अपॉन टू को गुणा कर देते हैं ना, one upon two D V over D T plus का T D two V over D T square प्लस का d v over d t, one upon two d v over d t कितना, ये भी तो इसका गुणा होगा ना, यहाँ पे भी तो वन अपॉन टू आएगा, one upon two d v over d t. ठीक है कहानी। अब देखो यहाँ पर वन पूरा इकट्ठा है, D V over D T, आधा D V over D T, आधा D V over D T, एक D V over D T, इन सबसे ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ जीरो मिला, यानी कि मुझे मिला one upon two T D two v over D T square बराबर जीरो, यानी कि D two v over D T square बराबर जीरो नहीं आया। ठीक है, ठीक है भैया। अब हमें निकालना होगा, हमें निकालना था acceleration. क्या निकालना था? acceleration, यानी कि single derivative of velocity, single derivative of velocity. लेकिन यहाँ तो लफड़ा पड़ गया, यहाँ तो भैया velocity का ये डबल डेरिवेटिव है, ये v क्या है? velocity, velocity का ये डबल डेरिवेटिव आ गया। हमें तो सिंगल निकालना था, हमें प्रूव क्या करना है? acceleration इज कांस्टेंट। तो क्या आपके पास ऐसी कोई युक्ति है कि जिससे मैं इसका जो क्या है order वन कर सकूं, यानी कि मैं इसका डबल डेरिवेटिव की जगह मैं इसको सिंगल डेरिवेटिव में कन्वर्ट कर सकूं? बिल्कुल सही सोच रहे हो, हम पे एक हथियार है, इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन कर दो, इसका एक ये खत्म हो जाएगा। समझ गए? नहीं पता था तो अब पता चल गया, इंटीग्रेशन करने से डेरिवेटिव खत्म हो जाता है। तो ना इंटीग्रेटिंग करता हूँ, इसको नाम देता हूँ मैं three, integrating with respect to t equation three करते हैं इंटीग्रेट। तो देखो D V over D T मुझे मिलेगा, क्या मिलेगा मुझे? D V over D T मिलेगा, केवल एक खत्म हो जाएगा। बराबर में जीरो है तो बराबर आपको पता है हमेशा इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट आता है, बराबर में सी लो भैया, बात प्रूव हो चुकी है। अब ये क्या निकल के आया, अब ये सिंगल order में आया, अब हमारा ये acceleration के लिए काउंट होगा। ये हमारा acceleration नहीं था, क्योंकि acceleration होता क्या है? Single derivative of velocity, velocity single derivative, यहाँ पर डबल डेरिवेटिव था, इसलिए हमने इसको इसमें कन्वर्ट किया तो ऑटोमेटिक कांस्टेंट आया। हमारी बात सिद्ध हो गई। क्वेश्चन में कह रहा था, क्या कह रहा था हमसे? हमसे कह रहा था भैया proof that the acceleration is constant. भैया आ चुका है यहाँ पे, यहाँ पे लिख देंगे यहाँ पे hence the acceleration is constant. बात प्रूव हो चुकी है। अगर मजा आ रहा हो तो लाइक करते रहना। आइए बढ़ते सेकंड आहुति की ओर। ये खत्म नहीं हुआ है, फटाफट से मैं इसको मैं रफ करता हूँ, मेरे साथ साथ नोट करते रहिए। देखिए देखिए भैया तीसरी आहुति आपकी स्क्रीन पर, इसको मैं नहीं कराऊंगा, इसको आप करो। देखिए क्या लिखा था, velocity of a particle moving in straight line is given by the relation. हमें जो velocity दी गई है देखो we square बराबर ए एक्स स्क्वायर प्लस का टू बी एक्स प्लस का सी हमें दिया हुआ है। ठीक है, velocity हमें दी हुई है। हमें प्रूफ क्या करना है, proof that the acceleration varies as a distance from a fixed point in the line. जो हमारा acceleration निकल के आएगा वो ऑटोमेटिक ही किसी पॉइंट पर वेरी करेगा, किसी स्ट्रेट लाइन पर। जो आपका मोशन हो रहा है भैया वो स्ट्रेट लाइन पर हो रहा है। इसका मैं फिगर बनाता हूँ, देखो फिगर इसका कुछ इस तरह से बनेगा। तो ऑटोमेटिक जब आप acceleration इसको सॉल्व करोगे, जब आप इसका डेरिवेटिव करोगे, एक बार सिंगल डेरिवेटिव इसका जब करोगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर जो आपको मिलेगा वो मिलेगा बी अपॉन ए। चलिए इसको थोड़ा सा मैं ही हिंट देकर आपको कराता हूँ, है ना। ये देखिए आपको ये दिया हुआ है वी स्क्वायर प्लस का ए एक्स स्क्वायर प्लस का टू बी एक्स प्लस का सी। देखिए भैया जब आप इसका acceleration निकालने के लिए जब आप इसका डेरिवेटिव करोगे आपको ये लाइन मिलेगी। ठीक है, ये लाइन मिलेगी, इसमें से ए को कॉमन ले लो, X plus B upon A. हमसे सिद्ध क्या करवा, हमसे सिद्ध ये करवा रहा है कि जो acceleration है ना वो इस लाइन के किसी पॉइंट पर निर्भर करेगा, यानी कि जो acceleration आएगा ना वो किसी पॉइंट के बराबर आएगा। समझ गए? तो देखो आ गया बराबर, मुझे दिख गया बराबर आ गया। X plus B upon A, इसको नाम दे दूंगा अगर मैं ए, तो देखो एक्स मैंने इतना माना, बी अपॉन ए मैंने इतना माना, ये ऑटोमेटिक ए पी के बराबर है, यानी कि V D V over D T बराबर ए इंटू ए पी। समझ में आ रहा है? और यहाँ पर लिख देंगे चूंकि ए पी बराबर X plus B upon A and A O बराबर बी अपॉन ए। तो भैया यहीं से बस इतना ही दिखाना था आपको। देखो ऑटोमेटिक इस पॉइंट पर वेरी कर रहा है, दिख रहा है आपको, ऑटोमेटिक ही इस पॉइंट पर वेरी कर रहा है। बस यहाँ पर दिखा देंगे clearly that acceleration is varies on the line a point, a fixed point A. समझ गए? इस तरह से करना है, बस काम खत्म हो जाएगा। बच्चों वाला क्वेश्चन है, हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिएगा अगला क्वेश्चन भैया आपकी स्क्रीन पर बहुत जोरदार हाल कर दो, तो क्या लिखा हुआ है। The position of a moving particle at a time is given by x बराबर इतना, वाई बराबर इतना, find its path, velocity and acceleration. क्या करेंगे? feeling नहीं आई? अरे feeling आ गई यार, feeling छिपी हुई है, गौर से दोबारा पढ़ो। The position of a moving particle at a time is given by, कोई पार्टिकल है उसकी जो पोजीशन हमें दी है वो इस तरह से दी है, एक्स बराबर ए कॉस टी, वाई बराबर ए साइन टी। जो पोजीशन है हमें एक्स वाई दोनों में दी है। feeling आ गई, उसने प्लेन नहीं कहा है भैया, लेकिन उसने एक्स वाई दोनों का डिस्प्लेसमेंट दिया है। यहीं से मुझे feeling आ गई कि बात प्लेन की चल रही है, motion in a plane पे हम बात चुके हैं। समझ गए? अगर लीनियर कहता तो ये सब नहीं देता, हमें एक्स और वाई दोनों दिया है, यानी कि बात करके चल रही है टू डी की। जो पार्टिकल है भैया वो मोशन कर रहा है, काय में कर रहा है? प्लेन में। समझ गए? हमसे पूछा है, क्या पूछा है भैया? हमसे पूछा है path, velocity and acceleration. Path कैसे निकालते हैं? हमेशा याद रखो, इस चीज़ को नोट कर लेना कि किसी भी इक्वेशन में से आपको टी को एलिमिनेट करना है, बस टी को हटाना है, बस आपका पाथ निकल करके आ जाएगा, काम खत्म। टी को हटाना चाहिए। तो देखो फटाफट से इसका मैं acceleration वगैरह निकाल लेता हूँ, उसका सबसे पहले पाथ निकालते हैं। समझ गए? तो देखो हमें दिया क्या क्या, given that, question finish, given that X बराबर, समझ तो गए भैया प्लेन का क्वेश्चन है ये, रेक्टिलिनियर लाइन का नहीं है, इसमें सब सब दो दो वैल्यू दी है एक्स और वाई के। एक्स बराबर ए कॉस टी, वाई बराबर ए साइन टी। तो मैं फर्स्ट पाथ, अब मैं क्या करूँगा, टी खत्म हो जाए तो आपको देख रखा होगा इक्वेशन वन और टू को जोड़ दूं मैं इनका वर्क करके, है ना, squaring on both the side and then adding, ये लिखना है आपको इंग्लिश में। X square plus Y square बराबर ए स्क्वायर कॉमन आ गया, कॉस स्क्वायर टी प्लस का साइन स्क्वायर टी। भैया मैंने क्या कहा था, बार बार कह रहा हूँ, पाथ तब निकलेगा जब टी खत्म हो जाएगा। तो लो आ गया आपका path, X square plus Y square बराबर ए स्क्वायर। अब ये समीकरण किसकी आई, ये सर्कल की समीकरण आई, तो आपको जो पाथ है वो सर्कुलाकार है, यानी कि जो आपका जो पार्टिकल है भैया वो सर्कल में मोशन कर रहा है। सर्कल कैसा है आपका, टू डी सर्कल है, जिसमें एक्स भी होगा वाई भी होगा। समझ गए? The required equation of path, मैं जो बोल रहा हूँ आपको लिखना है, which is the required equation of path which is, या it is circle, it is circle.
ठीक है भैया, थोड़ा सा टाइम कम पड़ रहा है, इसीलिए मैं जो बोल रहा हूँ आपको वो लिखना है, वीडियो पॉज करके, ये नहीं है कि जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे करते नहीं। अब बात करता हूँ भैया मैं velocity के बारे में। velocity, अब velocity मैंने क्या कहा था, जब भी कोई पार्टिकल भैया पाथ में, जब भी कोई पार्टिकल भैया प्लेन में मोशन करता है, हमेशा velocity क्या होती है, रिजल्टेंट होती है एक्स एक्सिस की, वाई एक्सिस की, दोनों की निकालनी पड़ेगी। निकालो एक्स और वाई दोनों की निकालो, देखो हमें एक्स और वाई दोनों का रिजल्ट वो दिया हुआ है डिस्प्लेसमेंट, निकाल लो फिनिश। यहाँ पर लिखता हूँ मैं differential one and two with respect to T, ठीक है ना, D x over D T, ये निकल के आई भैया एक्स एक्सिस की velocity निकल के आ रही है, कितने निकल के आ रही है, माइनस का A sine t. D Y over D T, Y axis की निकल के आ रही है, कितनी निकल के आ रही है, ए कॉस टी। ये अपना आंसर नहीं है। अब हमें रिजल्टेंट निकालना पड़ेगा, रिजल्टेंट के लिए हम चाहते हैं वी बराबर रूट में एक्स डॉट का स्क्वायर प्लस वाई डॉट का स्क्वायर, समझ में आ रहा है। तो बराबर रूट के अंदर हम लिखने वाले हैं यहाँ पे A square sine square t plus का A square cos square t, minus plus कर देगा, ठीक है। ए मैंने कॉमा लेके बाहर निकाल लिया, रूट के अंदर मुझे मिला साइन स्क्वायर टी प्लस का कॉस स्क्वायर टी, ये बंद दे देगा। तो ओवर आपकी जो velocity आई वो कितनी है भैया, वी बराबर ए आई, खत्म। हमें निकालना acceleration, तो आप इसको थोड़ा सा रफ करता हूँ, यहाँ पर हम acceleration के ऊपर बात करते हैं, फटाफट से देखिएगा। सेकंड नंबर acceleration, क्या करेंगे, एक्स एक्सिस के अलोंग और वाई एक्सिस के अलोंग निकालना है ना। तो यहाँ पे नहीं कि एक्स डॉट का ही इसी का एक और डेरिवेटिव कर दो, काम खत्म। तो हमारा क्या निकल के आएगा, एक्स एक्सिस पे acceleration, फिर वाई एक्सिस पे निकालेंगे, देन रिजल्टेंट निकालेंगे, वही अपना राइट आंसर होगा। तो डी टू एक्स ओवर, यानी कि इसको लिखता हूँ डायरेक्ट मैं एक्स डबल डॉट, इसका करेंगे दोबारा कितना आएगा, माइनस का ए कॉस टी, ठीक है भैया। इसका दोबारा करूंगा मैं, कितना आएगा मुझे देखो, इसका मिलेगा मुझे माइनस का ए साइन टी। रिजल्टेंट की बात करूं तो यहाँ पर मुझे मिलेगा एफ बराबर रूट के अंदर एक्स डबल डॉट का square plus Y double dot का स्क्वायर, देन अपना जो आंसर आएगा वो ये आएगा, कितना आएगा भैया, A square cos square t plus का A square sine square t. इसमें से ए स्क्वायर कॉमन लूंगा, ये दोबारा से मुझे वन दे देगा। तो भैया लो आपका एक्स रिलेशन भी कितना आया, ए आया, कितना आया, ए। अगर आप बात करें भैया इसमें अगर एक और चीज़ पूछी थी, डायरेक्शन और पूछी होती, वो कैसे निकालते हैं आपको पता है फार्मूला क्या होता है, फार्मूला टेन थीटा बराबर Y dot upon X dot, single dot है, ठीक है। बात करता है acceleration की डायरेक्शन पूछता है, उसमें कैसे निकालते, उसमें निकलता है फार्मूला टेन अल्फा बराबर X double dot upon Y double dot. Value आपके पास है, ठीक, अल्फा बराबर निकाल लेना टेन इनवर्स में, अगर डायरेक्शन पूछी जाए किसी क्वेश्चन में तो ऐसे करके निकलेगा। क्वेश्चन क्लियर हुआ, मजा आ रहा है। आइए बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, फटाफट से वीडियो को फिनिश करते हैं, देखिएगा। देखिए भैया आपकी एक्सरसाइज वन का पहला क्वेश्चन बहुत ईजी, क्या कह रहा है देखिए, if a particle is a rectilinear motion, कह दिया उसने rectilinear motion है, ठीक है, एस बराबर lambda T square, so that the velocity is proportional to time. ये लो हल करा दूंगा मैं। पहला क्वेश्चन एक्स आएगा, एस बराबर लैम्डा टी स्क्वायर में दिया हुआ है। सो that हमसे ये करवा रहा है भैया कि velocity proportional to proportional to time and acceleration is constant. Velocity निकालनी है हमें पहले, क्या निकालनी है? velocity. तो देखो भैया अंग्रेजी आप लोग क्वेश्चन में से लिख लेना, मैं आपको सिंपल सॉल्व कर दिखा रहा हूँ भैया। अंग्रेजी लिखना बहुत जरूरी है, अंग्रेजी आपको क्वेश्चन में लिखनी पड़ेगी। अरे वही लिखना आपको गिवन that वगैरह वगैरह, इस velocity समझ गए इंग्लिश कैसे लिखनी है। मैं आपको ओनली क्वेश्चन करा देता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन कैसे को देखेगा, हमसे कह रहा है velocity निकालेंगे पहले, देखो कैसे निकलेगा, एक बार डेरिवेटिव कर दो, है ना, D S over D T बराबर टू लैम्डा टी। हमसे ये क्या कह रहा है, हमसे कह रहा है कि velocity प्रपोजनल टू टाइम। तो देखो टाइम और इसको हमें मत रखना है, मतलब इसको बना देते हैं proportional, D S over D T proportional T. लो भैया आ चुका है आपका आंसर, यहाँ लिख देंगे वेयर, वेयर टू लैम्डा बराबर कांस्टेंट, प्रपोजनल नियतांक, समझ गए, प्रपोजनल कांस्टेंट हमने इसको बना दिया, तो ये वैसे भी कांस्टेंट है, तो ये आ चुका है, कितना इजी कंसेप्ट है, ठीक है। सेकंड नंबर हमसे कह रहा है acceleration is constant, acceleration निकालेंगे, इसका क्या करेंगे, इसका ही डबल डेरिवेटिव कर दो इस ऊपर वाले लाइन का, एक हो चुका है पहले से ही, एक बार और कर दो, तो D two S over D T square बराबर कितना मिलेगा, ठीक हो जाएगा भाई, ये कितना मिलेगा टू लैम्डा। लो भैया acceleration क्या होता है, D V over D T होता है, ये कितना मिला टू लैम्डा, जो कि क्या है कांस्टेंट है। यानी कि पहला क्वेश्चन हो चुका है साढ़े पाँच नंबर का। देखो उसमें क्या कह रहा था, इफ अ पार्टिकल, हमें क्या कह रहा है rectilinear motion एस बराबर lambda T square, so that the velocity is proportional to time and acceleration is constant, वो आ चुका है, समझ गए। Second question, a particle moves straight line, straight line इसमें भी कह रहा है, distance from a fixed point at any time. देखो एक चीज़ सुने कहिए दोबारा पढ़ो, so that its distance S from a fixed point at any time. जो भैया आपकी डिस्टेंस है एस, यानी कि डिस्प्लेसमेंट है जो का है, वो किसी समय टी पर, किसी समय टी पर any time proportional to T की पावर एन, भैया वो टी की पावर एन के प्रपोजनल है। क्वेश्चन नंबर टू देखो थोड़ा प्यार से, एस प्रपोजनल टी की पावर एन, टी की पावर एन कह रहा है, ठीक है। फिर हमसे कह रहा है जो acceleration है एनी टाइम पर वो क्या है, एफ है, एफ हमारा acceleration है, लिख लेना कायदे से। हमसे सिद्ध करवा रहा है भैया, एक चीज सिद्ध करो, वी स्क्वायर बराबर N F S upon N minus one, ये हमसे सिद्ध करा रहा है, ठीक है। हाल कर दोगे कैसे करेंगे, यहाँ पर देखो प्रपोजनल हटेगा, लैम्डा आएगा, ठीक है। हमसे क्या कह रहा है, हमें ये चीज़ प्रूव करनी है, यानी कि आ-, आप इसको क्या करोगे, acceleration तक पहुंचने के लिए हमसे केवल एफ उसने दिया है, यानी कि हमें निकालना पड़ेगा। इसका सिंगल डेरिवेटिव आप करोगे, डबल डेरिवेटिव करोगे, दोनों निकल आएंगे। फिर आप क्या करोगे, इस हैंड साइड को पकड़ के बैठ जाओगे, आप इससे ये प्रूफ करके लेके आओगे, आप लिखोगे N upon N minus one F S, ठीक है। एस का वैल्यू हमारे पास ये है, देखो कर ही दे रहा हूँ, लो खत्म काम हो गया। लो इसका मैं acceleration तक पहुंचने के लिए मैं क्या करता हूँ, उसके डेरिवेटिव करता हूँ एक बार, है ना, D S upon D T बराबर कितना निकल आएगा, देखो एन लैम्डा टी की पावर एन माइनस वन, या क्या निकल गया velocity आएगा। अब आपको acceleration तक पहुंचना है, क्या करोगे, इसका ही एक और बार डेरिवेटिव कर दोगे, तो D two S upon D T square बराबर एफ मैं इसको कह रहा हूँ, बराबर कितना आएगा देखो N N minus one lambda T की पावर एन माइनस वन। समझ गए आपका कितना आया, acceleration ये निकल करके आ गया। उसके बाद हमें प्रूफ क्या करना है, हमें प्रूफ करना है वी स्क्वायर बराबर N F S upon N minus one. हम इस हैंड साइड से ये हैंड साइड प्रूफ करेंगे, देखो कैसे करेंगे, N F S upon N minus one. भैया मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, आपको कायदे से अंग्रेजी लिख लिख के करना है, ये तो ओनली आपको बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, सब चीज़ आपको पता है भैया, थोड़ी सी मेहनत आपको करनी है, समझ गए, बराबर। बुक से लिखना सीखोगे, इंग्लिश कैसे लिखते हैं, ठीक है। N upon N minus one लिखा रहने दो, एफ और एस के वैल्यू डाल दो बराबर से। एफ का वैल्यू कितना है, एफ का वैल्यू आया आपका N N minus one lambda T की पावर एन माइनस वन, ठीक है। एस का वैल्यू डाल दो, एस का वैल्यू कितना है, लैम्डा टी की पावर एन, ठीक। समझ में आ रहा है कहानी, कंसेप्ट क्लियर हो रहा है। क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, एन माइनस वन से एन माइनस वन कट गया, एन स्क्वायर हो गया, लैम्डा स्क्वायर हो गया, समझ में आ रहा है सब कुछ, ठीक है। अब इसका डबल डबल डेरिवेटिव निकालेंगे, एन माइनस वन हो चुका है पहले से, एन माइनस टू हो जाएगी, टी की पावर एन माइनस टू हो जाएगी, ठीक है। नाउ देखो फिर मैंने क्या किया, लेफ्ट हैंड को पकड़ के बैठा मैं, ये आ गया मेरे पास, थोड़ा सा फॉल्ट हो गया था, यहाँ पे एन माइनस वन लिख गया था, एन माइनस टू आएगा, ठीक है। यहाँ पर फिर मैंने क्या किया, मैं इस मुझे ये प्रूफ करना है, मैं इसको पकड़ के यहाँ पर बैठ गया, ए सेम टू सेम आ गया, एफ का वैल्यू ये आ गया, यहाँ पे एन माइनस टू कर लेना, और आपका एस का वैल्यू ये आ गया, ठीक है। तो देखो एस से ये कट गया, एन स्क्वायर हो गया, लैम्डा स्क्वायर टी की पावर एन और इंटू एन माइनस टू हो जाएगा, यानी कितना हो गया, टी का पावर आपका कितना हो गया, देखो टी का पावर आपका हो गया कितना, टू कॉमन ले लो, एन माइनस का वन हो गया, दुगना हो गया। अरे भैया दुगना हो गया, ये किसके बराबर है, वी के बराबर है, किसके बराबर है, ये वी के बराबर है। वी क्या है आपका, वी ये रहा, यही तो आपका वी है। ये D S upon D T को मैं क्या लिख सकता हूँ भैया, वी लिख सकता हूँ, वी बराबर एन लैम्डा टी की पावर एन माइनस वन। देखो अगर मैं इसका दुगना कर दूं तो मुझे कितना मिलेगा, N square lambda square T की power two N minus one. देखो है वी का दुगना ऑटोमेटिक है, लो भैया हैंस प्रूव्ड, बराबर वी स्क्वायर हैंस प्रूव्ड। समझ गए, सेकंड नंबर क्वेश्चन हो चुका है। थर्ड नंबर क्वेश्चन आप करोगे, ये मैं नहीं करूंगा, आपको स्वयं करना है। कोई भी डाउट हो नीचे मुझे कमेंट करके बताएं, व्हाट्सएप पे आप मुझसे पूछ सकते हैं। देखिए क्या लिखा है, the coordinate of a moving point at a time are. देखो हवाल मैंने एग्जाम्पल करो वैसे वही है, एक्स बराबर दिया है, वाई बराबर दिया है, एक्स बराबर दिया है, वाई बराबर दिया है, यानी कि फीलिंग आ चुकी है। जो पार्टिकल है भैया वो प्लेन में मोशन कर रहा है। आगे बढ़ते हैं, so that the acceleration is constant in magnitude. Magnitude कह दे समझ लो रिजल्टेंट निकालना है, क्या निकालना है, रिजल्टेंट निकालना है, यानी कि आपको क्या करना है, acceleration निकालना है, पहले एक्स एक्सिस के फिर वाई एक्सिस के, उसका जो आएगा टोटल रिजल्टेंट उसी को मैग्नीट्यूड कहते हैं, वो आपका कांस्टेंट आएगा, आप लोग ये स्वयं करोगे। तो बस एक्सरसाइज वन ए मेरी तरफ से फिनिश होती है। दो तीन क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है, करना चाहो तो कर लेना, इंपॉर्टेंट जितने थे मैंने करा दिए। तो मुझको दीजिए इजाज़त भाई, आज के छोटे से वीडियो में से इतना ही था। dynamics की ये पहली वीडियो होती है, अगर आपको पसंद आई हो या अच्छा लगा हो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कैसा लगा इसका कंसेप्ट। तो बस आज की छोटी सी क्लास को यहीं पे फिनिश करते हैं, मिलते हैं कल एक नए जोरदार कंसेप्ट के साथ इसी टॉपिक में आगे बढ़ते हुए। तो बस आज के लिए बस इतना ही था, मिलते हैं कल सेम टाइम, तब तक के लिए सी you tomorrow के बाय एंड टेक केयर।